हेलो फ्रेंड्स, आज मैं अपने adenium की रिपोर्टिंग करने जा रहा हूँ। ये बहुत ही सुंदर adenium है जिसका नाम नील ककन है। आप देख सकते हैं इसकी पत्तियाँ थोड़ी नीचे से नीले कलर की भी हैं। तो ये पहले छोटे गमले में था दो साल से, तो मैं इसको और बड़े गमले में रिपोर्ट करने जा रहा हूँ। adenium का पौधा ऐसा पौधा होता है जिसमें जड़ बहुत कम निकलती हैं, इसीलिए इसको बोनसाई के भी रूप में यूज़ किया जा सकता है और इसको बड़े गमलों में भी लगा के देख सकते हैं। इसमें फ्लावर्स भी निकलते हैं और साल भर हरा भरा रहता है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कैसे adenium repot करें। और आपका जो ग्राफ्टिंग मेथड से जो adenium तैयार होते हैं उसमें नीचे नॉर्मल प्लांट रहता है और उसके ऊपर हाइब्रिड प्लांट या अच्छे किस्म के पौधों की ग्राफ्टिंग की जाती है। तो ग्राफ्टिंग कैसे की जाती है आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको निशान दिख रहा होगा। तो जो नॉर्मल पौधे का स्टॉक लिया जाता है नीचे से, इस नीचे वाले पोर्शन को स्टॉक कहते हैं, और इसको काट दिया जाता है और ऊपर अच्छी किस्म के पौधे या हाइब्रिड adenium का प्लांट यहाँ से पेस्ट कर दिया जाता है कट लगा के। वो भी मैं आपको किसी वीडियो में दिखाऊंगा। अगर इसके नीचे से, नॉर्मल पौधे के नीचे से अगर पेड़ निकलने लग जाता है तो आपका ऊपर वाला पौधा ख़राब हो जाएगा, जो कि आपका अच्छी किस्म का पौधा रहता है। तो आप यहाँ, इसलिए मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ क्योंकि मेरे दो नील ककन के adenium है, उसमें एक में साइड से ब्रांच निकलना शुरू हो गई है। ये देखिए बडिंग का हिस्सा ये है और उसके नीचे से ये प्लांट निकल लगा है। इसके आप इसको ऐसे पहचान सकते हैं, ये नील ककन की पत्तियाँ पूरी नीली है और नॉर्मल प्लांट जो साइड से शूट निकल रही है, नॉर्मल शूट, वो देखिए हल्के हरे का, यानी ये नॉर्मल प्लांट का निकल रहा है। तो इसको आपको देखते ही तोड़ देना है। ये आपका बात जो ग्राफ्टिंग के सभी पौधों पे लागू होती है, चाहे वो कोई फलदार पेड़ हो या कोई दूसरा पेड़ हो। अगर आपके ग्राफ्टिंग के नीचे से शूट निकलना शुरू हो गया है या कोपलें निकलना शुरू हो गई हैं तो वो कोपल बड़ी हो जाएगी और आपकी जो ग्राफ्टेड शूट होगी वो मर जाएगी। तो इसीलिए आपको समय समय पे चेक करते रहना है। शुरुआती के एक दो सालों में पक्का नीचे से शूट पक्का निकलेगी तो उसको आपको काट देना पड़ेगा। तो ये थी कुछ जानकारी जो आपको देना चाहता था। अब हम ये शूट काट देंगे और जो है क्या कहते हैं इसको हम repot करेंगे। और repot करने के लिए खाद कैसे बनाएं वो मैं अगले वीडियो में बताऊंगा। आप देख सकते हैं इसमें एक बड़ी शूट है और एक साइड में छोटी शूट है। ये देखिए मैंने दोनों शूट जो छोटी निकली थी नॉर्मल प्लांट की वो मैंने काट दी है। अब इसको हमें साफ़ करके टिश्यू पेपर से फंगीसाइड साफ वगैरह लगा देना है। ये हमने 12 इंच का गमला लिया है और इसका जो होल रहता है उस पर हम एक ऐसे गिट्टी लगा देंगे ताकि जो है क्या कहते हैं मैन्योर नीचे से ना निकले। हमने इसमें नीचे सिंडर थोड़ा सा डाला है, ये सिंडर आपको मार्केट में मिल सकता है। और ये हमने adenium की स्पेशल खाद तैयार की है, इसी खाद में इसको लगाएंगे ताकि पानी ज़्यादा रुके ना। इसमें हम सिंडर, कोकोपीट, मोरंग और जो वर्मी कंपोस्ट डालते हैं अलॉन्ग विद बोन मील और आ, आ, नीम खली। तो इससे ये रहता है कि आपका पानी रुकेगा नहीं। adenium को ज़्यादा पानी नहीं चाहिए रहता है। विंटर्स में तो मंथ में दो बार और गर्मी में अगर जैसा गर्मी पड़ रही है डेली या रुक रुक के डालना पड़ता है। अगर आप ज़्यादा पानी डालेंगे तो इसमें फंगस लगने का खतरा और पानी रुकने की वजह से आपका तना सड़ भी सकता है पेड़ का। इसको पानी कम चाहिए रहता है, इसके पानी में, इसके तने में पानी स्टोर रहता है। इसका जो कॉर्डेक्स रहता है उसको थोड़ा ऊपर ही रखे, ज़्यादा अंदर दबा के ना डाले, तभी आपका खूबसूरत लगेगा पौधा। ये साफ फंगीसाइड है, यही हम जो हमने नए शूट्स नीचे प्लांट के निकले थे जो काटे हैं उनको जो है उसमें लगा दिया जाएगा ताकि micro organism fungus bacteria attack ना करे और वहाँ से वो रॉट ना हो, यानी सड़े नहीं। अब ये जो हमने नॉर्मल प्लांट की शूट, जो हमने नॉर्मल प्लांट की शूट काटी है उसको हम जो है टिश्यू पेपर से साफ़ कर देंगे। तो फ्रेंड्स, adenium का पौधा आजकल प्रचलन में इसलिए भी है क्योंकि इसके नॉर्मल प्लांट्स सीड से निकल जाते हैं, उनके ऊपर ग्राफ्टिंग करके आप नए पौधे तैयार कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात यह कि ट्रांसपोर्ट में ये ख़राब नहीं होता और पौधों का जहाँ ट्रांसपोर्ट में ख़राब होने का ख़तरा रहता है, इसको आप निकाल के एक हफ्ते तक सुखा लीजिए छाँव में और आप कहीं भी ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं, महीनों तक ये ख़राब नहीं होता क्योंकि इसके कॉर्डेक्स में वाटर स्टोर रहता है। और आप जैसे ही इसको नई जगह ट्रांसप्लांट करेंगे तो ये 10 से 15 दिन में पत्ती दे देगा और महीने भर में फूल दे देगा। और इसकी एक और खासियत होती है कि इसका जो रूट सिस्टम होता है वो बहुत कम होता है। जहाँ बाकी पौधों में रूट सिस्टम बहुत ज़्यादा होता है, इसमें रूट सिस्टम बहुत कम होता है, इसीलिए इसके ख़राब होने का ख़तरा कम रहता है। और भी लोग इसका जो है नीचे से रूट सिस्टम से ढाई इंच ऊपर छोड़ के अगर आप काट देंगे, लगभग यहाँ से, अगर यहाँ से काट देंगे तो कई शूट निकल जाएगी। तो जिनको फ्लावरिंग ज़्यादा लानी रहती है वो इसके ऊपर से यहाँ से काट देते हैं और काटने के बाद ऊपर जो साफ फंगीसाइड लगा दीजिए तो आपकी मल्टीपल शूट निकल आएंगी। जैसे ये देखिए दोस्तों, जहाँ मैंने नए शूट्स नॉर्मल प्लांट के काटे थे वहाँ पर मैंने adenium वो में साफ फंगीसाइड लगा दिया है ताकि कोई इन्फेक्शन ना हो और वहाँ से रॉट ना हो, यानी सड़े नहीं। ये देखिए ट्रांसप्लांट करने के बाद हमारे पौधे कितने सुंदर लग रहे हैं। अब ये इस गमले में दो तीन साल तक आराम से रह सकता है। बस हमें एडिशनल कुछ सप्लीमेंट्स देने पड़ेंगे, एन पी के या यूरिया, जो भी आप, नीम खली, हड्डी का चूरा। देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं ये नए गमलों में लगने के बाद। इसी तरीके से फ्रेंड्स मैंने और भी प्लांट रिपोर्ट किए हैं अपनी adenium mixture बना के। ये देखिए जब बाहर से प्लांट आता है तो उस पर डिपेंडिंग अपॉन फ्लावर और जो है साइज स्ट्रक्चर वो कोडिंग कर देते हैं, B sixteen, B forty two, thirteen forty eight.
बी थर्टी फाइव, ये सब मैंने आज ही रीप्लॉट किए हैं। और जो क्या कहते हैं, आप देखिएगा रिपॉट करने के बाद एक दो महीने में इनमें फ्लावर आने लगेगा। इसमें देखिए फ्लावर है, मगर ये फ्लावर गिर जाएगा। जब आप प्लांट repot करते हैं तो उसकी पत्तियाँ अक्सर गिर जाएँगी पूरी, मगर आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, नई नई पत्तियाँ फिर से निकल जाएँगी। बहुत ही कम बार ऐसा होता है कि आप repot करें और वो जो पहले की पत्तियाँ हैं या पहले की शूट है वो बची रह जाएँ, वरना वो गिर जाती हैं, क्योंकि स्ट्रेस की वजह से वो जो है क्या कहते हैं उसमें स्ट्रेस की वजह से येलो पड़ जाएँगी, फिर गिर जाएँगी, फिर उसकी जगह से नए हार्मोन रिलीज़ होंगे और फिर आपकी नए शूट निकलेंगे, नए रूट शूट सब निकलेंगे।